नमस्ते फ्रेंड्स, gardeningwithvandana में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको ये स्ट्रॉबेरी के पौधे दिखाऊंगी और इसमें फ्रूट कैसे लगते हैं और इनकी केयर मैंने कैसे की हुई है, ये इसी के बारे में आज पूरी डिटेल दूंगी। और इतने सुंदर सुंदर फ्रूट देखिए इसमें लग गए हैं, वो कैसे पाए हैं मैंने और केयर कैसे की हुई है वो उसकी पूरी ही डिटेल होगी। तो वीडियो स्किप नहीं करिएगा, पूरी देखिएगा। ये जो स्ट्रॉबेरी के पौधे आप देख रहे हैं फ्रेंड, इसे मैं फरवरी में ले आई थी और लगाया था। तो ये पौधे तब छोटे थे और चालीस चालीस रुपए की एक एक, एक एक पौधे मुझ मैं ले आई हूँ नर्सरी से। इसकी कोई बीज तैयार नहीं किए हैं, इसके पौधे ही ले आई थी। और इसके लिए जो मिट्टी बनाई हुई है पूरी वेल ड्रेन मिट्टी है और इसमें मैंने मिलाया हुआ है एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद और एक हिस्सा रिवर सैंड मिला करके इसमें लगाया हुआ है। और अलग से थोड़ी सी बस कभी-कभी लिक्विड फर्टिलाइज़र ऑर्गेनिक वाला दे देती हूँ। और इसमें देखिए इतने सुंदर फ्रूट आए हुए हैं। और ये परसों फ्रूट इस तरह का था, मतलब इस कलर का था, फ्रूट तो बड़ा था, इस कलर का था। और आज देखिए ये पूरी तरह से रेड हो चुका है। ये देखिए इसमें कितने सुंदर स्ट्रॉबेरी अभी लगे हुए हैं। तो इसमें और भी क्या देखभाल की है, इसकी सन रिक्वायरमेंट क्या है, इसमें फर्टिलाइज़र क्या दिया हुआ है, अब इस धीरे-धीरे ये भी बताती हूँ। स्ट्रॉबेरी के पौधे आप भी अपने घर में बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं, जैसे कि मैंने उगाया है। कोई ऐसा अलग से एफर्ट इसके लिए नहीं किया हुआ है। और एक चीज़ है कि स्ट्रॉबेरी के पौधे इतने टफ नहीं हैं कि हम अपने घर में इसे लगा ना सकें। ये गमले में बहुत ही आसानी से उगाए जा सकते हैं। और इसमें क्या है कि थोड़ी सी वेल ड्रेन सॉइल इसकी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी या मॉइस्चर इसको नहीं अच्छा लगता है, ये थोड़ा सा ड्राई ही रहना पसंद करता है। ये देखिए ये पूरी तरह से इसकी जो मिट्टी है ये देखिए हल्की मॉइस्ट है और बिल्कुल सूखे सूखे जैसी ही है। बहुत ज़्यादा पानी दे देने से इसमें फंगस लग सकती है और जिससे कि प्लांट बिल्कुल हरा भरा नहीं रहेगा और अच्छे से चलेगा नहीं। तो इसको, इसकी जो वाटरिंग की रिक्वायरमेंट है वो थोड़ी कम है और आप देख करके पानी दें, जब थोड़ा सूखा रहे मिट्टी तब आप इसमें पानी दे सकते हैं। और इसको धूप में जहाँ तक रखने की बात है फ्रेंड, तो इसको बहुत तेज़ धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ की एक दो घंटे की सनलाइट आती है वहाँ भी आपके ये पौधे चल जाएंगे। यानी बालकनी में अगर आप लगाते हैं वहाँ हवा का आवागमन अच्छा है और एक दो घंटे की धूप आती है तो वहाँ भी ये पौधे आपके आसानी से चल जाएंगे। अब बात करते हैं इसमें फर्टिलाइज़र देने की। तो फर्टिलाइज़र में मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट की जो खाद लिक्विड वाला बनाती हूँ वो ही कभी-कभी दिया है, एक से दो बार दिया हुआ है। और एक आध बार इसमें जो सरसों खली की लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो एक दो बार दिया है और एक दो बार वर्मी कंपोस्ट की लिक्विड खाद दी हुई है। इसके अलावा इसमें कुछ भी अलग नहीं दिया हुआ है। और स्ट्रॉबेरी की जब इस तरह से फल आने लगे, यानी कि फूल इसके जो होते हैं वो इस तरह से होते हैं, ये देखिए इस तरह के फूल इसमें आते हैं, अभी खिले नहीं हैं, इस वाले में दिखाती हूँ, इसमें खिल गए हैं। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह के फूल स्ट्रॉबेरी के आते हैं और फिर उसके बाद से छोटे-छोटे फलों में ये कन्वर्ट होते हैं। इस तरह से देखिए, ये इस तरह से इसमें फूल लगते हैं। फिर उसके बाद की अवस्था कुछ इस तरह की रहती है और स्ट्रॉबेरी पकने पे ये इस तरह के हो जाते हैं। तो इसमें मुझे मल्चिंग कर देनी चाहिए, वो कि आज मैं आपको करके दिखाऊंगी, क्योंकि ये जब फल मट्टी इससे टच होती है तो ये ख़राब होने लगते हैं। तो इसमें हमें क्या करना है कि ये जो इसका क्राउन एरिया है, इसके किनारे किनारे मुझे अच्छे से इस पर कुछ लगा देना है ऐसा, जिससे कि ये सूखा सूखा रहे, बिल्कुल टच ना हो मिट्टी से। टच होते ही मिट्टी से इसमें फंगस लगेगी और ये फ्रूट ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए मैं कई चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, मैं क्या इस्तेमाल करने वाली हूँ वो दिखाती हूँ। तो ये है फ्रेंड राइस हस्क या धान की भूसी, और इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बस ऐसे किनारे किनारे हमें इस पर एक लेयर लगा देनी है, ताकि फ्रूट जब नीचे जाए तो वो ज़मीन से टच ना हो। ये देखिए इस तरह से, और इस तरह से स्ट्रॉबेरी <laughs> मैंने संभाल के यहाँ रख दी है। और एक चीज़ और होती है इसमें कि कभी-कभी इसकी महक से इसमें चींटियाँ आती हैं और चिड़ियों के खाने का डर रहता है, या चूहे कभी-कभी खा लेते हैं। तो बहुत पहले मैंने एक बार और उगाया था, तो तब भी उसमें फ्रूट आए थे। फ्रूट आने में कोई दिक्कत नहीं होती है इसमें, बस यही है कि आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना पड़ेगा, ऐसी जगह रखें जहाँ की चिड़िया, चूहे या गिलहरी ना खाएं। तो क्योंकि गिलहरियाँ जिनके गार्डन में ज़्यादा लगती हैं तो उनके यहाँ ये बच नहीं पाता है किसी भी तरह से। तो इस बार मेरे यहाँ ये बच गए हैं और ये रेड रेड फ्रूट देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखते ही। हालांकि ये हमारे खाने की नीड को पूरा नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये अपने गार्डन में है तो देख के ही अच्छा लगता है। अब बात करते हैं इसमें पेस्ट अटैक की। तो इसमें किसी तरह का अभी तक कोई मेरे यहाँ कोई पेस्ट अटैक नहीं लगा हुआ है, लेकिन आप चाहें तो नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं या रहने भी दें। तो इस तरह से ये फ्रूट और ये परमानेंट प्लांट होते हैं, इसमें से सकर्स निकलते रहते हैं जिनको कि आप मल्टीप्लाई करते जाएंगे तो इससे नए नए प्लांट्स निकलते रहेंगे। तो वो जब नए प्लांट निकलेंगे, वो कैसे निकलते हैं, वो जब निकल जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी। फ़िलहाल अभी आप इन प्यारे प्यारे फ्रूटों को अभी भी ये नर्सरीज में मिल जाएंगे आपको। इसकी पौध चालीस से पचास रुपये में बहुत आसानी से मिल जाएगी और अभी भी आप इसको ला के लगा सकते हैं। तो फ्रेंड, स्ट्रॉबेरी पे ये वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।